नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Creo Parametric के लेक्चर में। चलिए आज हम लोग Creo Parametric में नया कमांड सीखेंगे दोस्तों। ओपन कर लेते हैं फाइल को। तो दोस्तों आज का जो हमारा कमांड रहेगा वो यूज़र डिफाइंड फीचर पे बेस्ड रहेगा दोस्तों, ठीक है। इसमें हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग कमांड की मदद से कैसे हम लोग यूज़र डिफाइंड फीचर को क्रिएट करते हैं दोस्तों, ठीक है। ये एक्चुअली होता क्या है, एक कोई भी ऐसा फीचर जो हम ड्राइंग में मान लीजिए बना दें और उस फीचर का बार बार किसी दूसरे ड्राइंग में यूज़ आए, ठीक है, तो उसी को हम यूज़र डिफाइंड फीचर कहते हैं। उसके लिए दोस्तों कुछ कंडीशंस है, उसको आप गौर से समझिए, ठीक है। तो फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। सपोज टॉप व्यू लेते हैं यहाँ पे और एक स्केच को ड्रॉ करते हैं। इसको एक्सट्रूड कर लेते हैं, ठीक है। अब हम जो पार्ट्स बनाने जा रहे हैं दोस्तों, ठीक है, अभी एक पार्ट्स बनाएंगे इसके ऊपर में, ठीक है। वही पार्ट जो होगा मेरा यूजर डिफाइंड फीचर होगा दोस्तों, ठीक है। तो जो भी आप पार्ट्स बनाइएगा उसका सेपरेट कोऑर्डिनेशन सिस्टम होना चाहिए और प्लेन होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले कोऑर्डिनेट सिस्टम हम क्रिएट करेंगे और वो इस पार्ट्स की मदद से दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान रहे, इस पार्ट्स के रेफरेंस के बेसिस पे हम बनाएंगे कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। क्लिक करते हैं, यहाँ पे प्लेस करें कोऑर्डिनेट सिस्टम को, यहाँ पे कर दिए, एक यहाँ पे कर दिए, ठीक है, ये हो चुका है। अब एक्स वाई जेड यहाँ मिला लीजिए आपको दोस्तों, ऊपर की तरफ वाई है तो वाई कर लीजिए क्योंकि एक्चुअल में मेरा वाई ऊपर की तरफ है, जेड अपोजिट है, तो इसको फ्लिप कर लीजिए, यह मैच कर गया, यहाँ ओके कर लीजिए, थोड़ा सा इसको और इधर कर लीजिए, ठीक है, कोऑर्डिनेट सिस्टम बन गया। अब उसके बाद दोस्तों क्या है, इन सबको हाइड कर लीजिए। अब इसका जरूरत नहीं है मुझे दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, तीन टोटल मिला के प्लेन बनाएंगे, ठीक है, और इसके रेफरेंस पे चलिए देखते हैं, रेफरेंस ये लेते हैं और ये मेरा हो जाएगा राइट प्लेन, यहाँ पे कर देते हैं।
ठीक है, ओके करते हैं। फिर प्लेन सेलेक्ट करते हैं, कोऑर्डिनेट सिस्टम को सेलेक्ट करते हैं, वाई लेते हैं, ये हो जाएगा मेरा टॉप प्लेन। फिर लेते हैं जेड लेते हैं यहाँ पे, और ये मेरा हो जाएगा यहाँ पे फ्रंट प्लेन। ओके करते हैं दोस्तों, ठीक है। अब इस पे स्केच को हम लोग ड्रॉ करते हैं, चलिए देखते हैं इस पे। अब ध्यान रहे जो भी आप रेफरेंस लीजिएगा वो इन चारों के बेसिस पे ही रेफरेंस लीजिएगा, एक्सट्रूड वाला रेफरेंस मत लीजिएगा, ठीक है। टॉप प्लेन लेते हैं और एक स्केच करते हैं, ओके करते हैं, इसको एक्सट्रूड करते हैं, ठीक है, ओके करते हैं। चलिए थोड़ा सा रॉड प्रोवाइड कर लेते हैं। चलिए ये हो चुका है दोस्तों। अब हम देखते हैं ग्रुप यूजर डिफाइंड फीचर का क्या होता है your role. तो सबसे पहले हम जाते हैं यहाँ पे टूल्स में, यहाँ पे यूडीएफ लाइब्रेरी है दोस्तों, ठीक है, यूजर डिफाइंड लाइब्रेरी, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन है दोस्तों, ठीक है, तो क्रिएट पे क्लिक कीजिए और यूडीएफ का नाम दे दीजिए।
ठीक है, UDF का नाम हो गया है, ओके कीजिए दोस्तों। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, स्टैंड अलोन और सबऑर्डिनेट दोस्तों, ठीक है। इस दोनों पे डिफरेंस क्या है, आप जब स्टैंड अलोन दोस्तों कीजिएगा, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जब ये वाला जो पार्ट है किसी दूसरे ज्योमेट्री या फिगर में जब यूज़ कीजिएगा और वहाँ पे कुछ मॉडिफाई अगर करते हैं, ठीक है, तो ये जो इसका जो UDF बनाइएगा उसमें ऑटोमेटिक वो अपडेट नहीं लेगा दोस्तों। स्टैंड अलोन का मतलब यही होता है। और सबऑर्डिनेट में क्या होता है, जब ये फाइनल पार्ट में जब इसको अपडेट कीजिएगा तो ये UDF जब इसका जो बनाइएगा उसका वो ऑटोमेटिक अपडेट ले लेगा दोस्तों, ठीक है। तो स्टैंड अलोन हम करते हैं, आपको अपडेट नहीं करना है। डन करते हैं। Do you want to include reference part? No, ठीक है। अब पार्ट को सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक कंट्रोल प्रेस करके, ठीक है, ओके कीजिए, डन कीजिए, डन कीजिए, इंटर मारिए, इंटर मारिए, इंटर मारिए, डन कीजिए, ठीक है, ओके कीजिए, डन कीजिए, ठीक है। पार्ट्स ये आपका ऑलरेडी बन चुका है दोस्तों। अब इसको हमको यूज़ करना है। सपोज एक कोई हम नया मॉडल ओपन कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मुझे वो वाला ज्योमेट्री यूज़ करना है दोस्तों, ठीक है। तो सपोज एक स्केच को ड्रॉ कर लेते हैं। अब मुझे वो वाला यहाँ पे यूज़ करना है यूज़र डिफाइंड फीचर दोस्तों, ठीक है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो मेरा देखिए ये वाला था ना दोस्तों, ये वाला पार्ट्स, ठीक है, ये आ गया। इस पर क्लिक करके ओपन कर लीजिए, एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा दोस्तों। यहाँ पे लिखा हुआ make feature dependent on dimensions of UDF, इसको नहीं टिक करेंगे हम लोग, और एडवांस रेफरेंस पे क्लिक करके ओके करेंगे दोस्तों। तो एक मेरा बॉक्स खुलेगा, इसमें सरफेस आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा जहाँ पे आपको प्लेस करना है, ठीक है। तो मुझे इस सरफेस पे प्लेस करना है, इस पे सेलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। देखिए ये फिगर यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए सरफेस में टू डिटरमाइन जेड और एक्स है, तो यहाँ पे देखते हैं, सेलेक्ट करते हैं, इसको वर्टिकल रखना है मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे वाई कर लीजिए, देखिए वर्टिकल आ गया, और इसका जो वाई कोऑर्डिनेट है इसका वाई कोऑर्डिनेट दोनों मैच कर गया आपका, ठीक है। अब आपको प्लेस करना है ये एरो, सपोज एक एरो यहाँ पे हम प्लेस कर दिए, एक मिनट इस पे, ठीक है, और एक एरो प्लेस कर दीजिए इस पे।
यहाँ पे ले आए दोस्तों, ठीक है। रोटेशन अगर प्रोवाइड करना है सपोज 25 डिग्री, ठीक है, तो पूरा फुल रोटेशन आपका देखिए प्लेन में घूम गया यहाँ पे, ठीक है। फिलहाल हम रोटेशन नहीं दे रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए क्योंकि ये लीनियर टाइप का मोशन है, देख रहे हैं यहाँ पे जो भी घूम रहा है एक्स और वाई घूम रहा है आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसको सपोज यहाँ पे हम प्लेस कर दिए, ठीक है। अब प्लेस करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस भी चल रही है, यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस है दोस्तों, ठीक है। सबसे पहला है यहाँ पे कीप डायमेंशंस वैल्यू, या स्केलिंग करना है आप सपोज स्केलिंग सपोज 1.5 टाइम्स करना है, एंटर मार दीजिए तो देखिए आपका लार्ज हो गया है यहाँ पे, ठीक है। कोई डायमेंशंस को एडिट करना है सपोज, ठीक है, यहाँ पे ये डिफिनेशन कर सकते हैं, इसको बढ़ाना घटाना आपको जो भी है ये कर सकते हैं, ठीक है। कट कीजिए, ठीक है। एडजस्टमेंट में आपका यहाँ पे वही जो डेटा प्लेन हम सेलेक्ट किए हैं उसके लिए यहाँ पे है, ठीक है। सपोज पॉजिटिव साइड है आपका, ये नेगेटिव साइड है, जो भी आपको यहाँ फ्लिप करना है तो फ्लिप कर सकते हैं। देखिए अभी फिलहाल फ्लिप किए हैं, ये देखिए गायब हो गया यहाँ से, ठीक है। तो वो आप अपने ज़रूरत के अनुसार जो है इसको यूज़ कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए बैक कर देते हैं इसको, यहाँ से ले लेते हैं इसको, ठीक है। एक मिनट, ये आपका हो गया यहाँ से मेरा बेसिक सरफेस सिलेक्शन दोस्तों, ठीक है। ये होने के बाद यहाँ से अब कुछ नहीं, यहाँ पे टिक मार्क कीजिए और देखिए यहाँ पे पार्ट ये आपका आ चुका है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ देखिए ग्रुप के द्वारा यहाँ पे ग्रुप बन गया आपका दोस्तों। तो होप ये ग्रुपिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, होप ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। तो और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है दोस्तों तो हमारे चैनल को Subscribe करना दोस्तों ना भूलें, और कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा मेरा जितना भी videos है Creo Parametric के वो सारे के सारे videos देखें और अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करें दोस्तों, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद, नमस्कार।